नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थेओं मैं हूँ अभिनोक तोशांशु पांडे और हम कर रहे हैं नौकडाउन सिरीज हमको एक ही वीडियो में या बहुत ही छोटे से वीडियो में पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लिक करना है मैं कोशिश कर रहा हूँ कि तीन वीडियो के अंदर ही आपका पूरा प्रकाश की खता हो जाए इस सिलसले में हम लोगों को जितनी भी चीज़े जानकारी मालूम थी हम लोगों ने उस पर चर्चा कर ली है और आज हमारी चर्चा का विशय है कि हम अप्वरतन के बारे में बा प्रकास का अप्वरतन कहते हैं अप्वरतन सदैव माध्यम के अंतर के कारण माध्यम में प्रकास की चाल के अंतर के कारण ही होता है यहां पर जो है ध्यान देने वाली बात यह है कि प्रकास का जो अप्वरतन होता है हमको पता है कि म्यू बराबर म्यू बराबर सी वन बट कि यहां पर आब रित्ति में कोई परिवर्त नहीं आता किंट तरंग डैध में परिवर्तन के कारण अलग और प्र प्रकास की किरने अलग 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 कोनव पर अपवर्तित होती हैं यहां पर हम बा देख हो वायू से होकर प्रकास के प्रवेश कर रही है और ऐसी स्थिती में सघन्माद्ध्याइम से सघन्माद्ध्याइम और ऐसी स्थिती में यह अभिलम से दूर हड़ जाती है। तो इससे हम प्रकास के अपॉर्तन का पता लगा सकते हैं। उसके बाद में हम अगली चीज देखते हैं कि अपॉर्तन के क्या क्या नियम है। अपोर्तन के नियम के लिए जो है हमारे पास में पहला नियम है कि आपोर्तित किरन अफिलम तथा अपोर्तन बिंदू एक ही संतल में होते हैं और दूसरी बात यह है कि अपोर्तन आंक के लिए स्नेल का नियम इसे स्नेल का नियम भी कहते हैं तो स्नेल के नियम के अनुसार जो यह सारे चीज़े देखने के बाद में हमको एक और तीसरा नियम देख लेगा चाहिए और वो है कि हमेशा जो हम अपने किरण कोनों को कहां से नापते हैं अभिलम से नापते हैं चलिए आगे बढ़ेंगे वास्तरिक आभासि गहराई के बारे में एकात प्रशना आप से पूछा जा सकता है जब प्रकास की किरण जो है अब यहां पर क्या हो रहा है देखे यह वस्तु पानी पानी के अंदर डूबी हुई है और यहां से निकलने वाला प्रकास जो है वह म पूतनांग बराबर सतह से वास्तरिक गहराई बटा सतह से अभासि गहराई जो हमेशा छोटी होगी और इससे आपको पता चलता है कि अपूतनांग जो है वह हमेशा एक से बड़ा होता है चलिए यह समझ में आ गई बात फिर हम थोड़ी बहुत बात करेंगे मरीचिका की और यहां पर हम लोगों ने क्या देखा था कि जैसे रेगिस्तान है और रेगिस्तान में जो है अलग-अलग सतहों पर वायू का घना तो अलग-अलग होता है इतले इनका प्रकास की घना तो भी अधिक होता है और ऐसी स्थिति में यहां से निकलने वाला प्रकास जो है सद पर पानी के स्क्रोथ की क्या कहना चाहिए अब भ्रांती हो जाती है इसलिए इसे मरीचिका कहते हैं ऐसी ही मरीचिका जो है हम लोगों ने धुरुवय प्रदेश्चों पर भी देखा है जहां पर जहाज हमें उल्टे लटके हुए दिखाए जाते हैं अगला प्रशन जो अजलित होकर क्योंकि वीरल मातने में जा रहे हैं इसलिए अभिलम से दूर हट जाती हैं तो यहां पर यह प्रकास के किरन अभिलम से दूर हटती हुई दिखाए दी इसके बाद में हम लोगों ने क्या किया आपतन कोन को थोड़ा और बढ़ाया तो अपवरतन कोन जो है दोनों सत्य से समानतर या भिलम के बिखेंट म कोंड बनाकर चलने लगती हैं इस विषय कोंड को हम क्या कैते हैं क्या कहते हैं क्रणतिक कोंड करें करांतिक कोण वह कोण है जब प्रकास की कोई कीरण सघन से विरल माध्यम की ओर जा रही हो तो करांतिक कोण के आपतन कोण के लिए अपवर्तित कीरण अभिलम से नब्यांस का कोण बनाए जब हम किसी अब जब हम प्रकास की किरन का जो कोण का मान है उसे हम जो है क्रांति कोण से अधिक बना दें तो ऐसी स्थिति में प्रकास की किरन दूसरे माध्यम में जाने की बजाए पहले ही माध्यम में लोट आएगी और इस स्थिति को प्रकास का पूर्ण आंतरिक परावर किसे कहते हैं पहला प्रश्ण दूसरा प्रश्ण सिद्ध कीजिए कि म्यू बराबर एक बटा साइन सी तीसरा है प्रश्ण क्रांटिक कोन को परिभाशित करें और चौथा है कि अनुप्रयोग लिखें तो पून आंतरिक प्रवरतन के बहुत सारे अनुप्रयोग हैं जिसमें अपवरतनांग का दिख होता है और इसकी तुलना में बाए हिस्से में काच की ऐसी परत चड़ाई जाती है जिसका अपवरतनांग तुलनात्मक रूप से कम हो ऐसी स्थिती में प्रकास की किरिनन हर बार जो है वहां पून आंतरिक परावरतन से बुजरती है और इस पकार स प्रकास की किरन इसके आधार की और मूर जाती है प्रिज्म को देखने के बाद में हम लोगों ने क्या देखा हम लोगों ने देखा कि किसी भी दो गोले के समन्मय वाली स्थिती में जो है हमको यहां पर लेंस रिखाई देता है जैसे कि आप यहां देख रहे हैं आप यहां पर उत्तल लेंस देख रहे हैं या इसे उभय उत्तल लेंस भी कहते हैं इन लेंसों के जो है कुछ विसेश हिस्से होते हैं इनको देखा जाए देखिए यहां पर पकाशिक बिंदू होगा यहां C1 और C2 जो है इन दोनों गोलों का केंद्र है इनका मद्ध बिंदू यहां पर F1 नहीं पूछा जाता है लेकिन फिर भी जब आप एक इसको एक बार देख लेंगे तो आपकी समद्धारी बढ़ जाती है यहां पर प्रकास की कीरण जो है समानतर आपती थोरी है तो हम को पता है कि यहां पर वस्तु जो है अनंतर पर रखा होगा अनंतर पर रखे हुए वस्त कहां रखी हुई है दूसरा पहले पहला वस्तु कहां रखी हुई है दूसरा प्रतिविंब कहां बन रहा है तीसरा है प्रतिविंब का जो है प्रकृति क्या है प्रतिविंब की प्रकृति वास्तविक है या फिर आभासी है चौथा जो है उसका जो है उसका आकार कैसा है ठीक इसके बाद में प्रकास के इंदर से हो गुजर कर जाने वाली रहती है उसका मार्ग वेचलित नहीं होता है और इसके बाद में जो है हम अलग अलग इस्थितियों के लिए जो है रेखाचित बना रहे हैं यहां पर जब वस्तु जो है अनंत पर हो जब वस्तु अनंत पर हो तो जो है हमको प्रतिविम्ब जो है फोकस पर दिखाई देता है जो की वास्तविक प्रतिविम्ब है और इसक एक निर्टे के बाद में इसका आवर्धन जो है चोटा या अप्यानत छोटा होता है इस प्रकार से आगे देखेंगे जब वस्तु जो है वहाँ सी के परे हो तो प्रतिविम जो है C और F के बीच में बनता है प्रकृति जो है वास्तविक होती है जुकाव जो है उल्टा होता है और आवर्धन जो है छोता होता है इसके बाद में हम अगली प्रतिविम को देख रहे हैं जब वस्तु C पर हो तो प्रतिविम भी C पर बनता है प्रकृति जो है वास्तविक होती है जुकाओ जो है उल्टा होता है और आकार आवर्धन जो है यह समान होता है इसके बाद में हम अगला देखेंगे तो जब वस्तु जो है वहाँ सी और एफ के बीच में रखी हो तो प्रतिभिम जो है सी के परे बनता है ठीक है जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं कि सी के उस पार जो है प्रतिभिम बन रहे हैं प्रकृति जो है वास्तविक होती है जुकाओ उल्टा होता है और आवर्धन बड़ा होता है यहां पर आप देख रहे हैं कि यह बंदर जो है उस बंदर से ज्यादा बड़ा दिखाई रहे हैं आगे देखे इसके बाद में यहां पर कैसी है यह आभासी है बाकी सारी की सारी प्रकृति जो वास्तविक थी यहां पर आभासी है जुकाव जो है सीधा है और आवर्धन जो है बड़ा है यहां पर जो है यह वाला जो हमारा रिखा चित्र है यह महत्वपूर्ण है इसको समझना हमारे लिए आवस्यक भी इसलिए है क्योंकि इसके बाद में हम प्रकाशिक यंतरों के बारे में बात कर रहे होंगे ठीक है इस इसके लिए भी हम बात करेंगे तो जब वस्तु अनंद पर हो तो यहां-पर प्रतिभिम एफ पर बन रहा है और बाकि सारी चीज़ें आप बता पाएंगे इसके बाद में यहां पर एक और स्थिति है जब वस्तु जभर लेंस के सामने रखी लेंसों के संयोजन में यहां पर एक बटा F बराबर एक बटा F1 धन एक बटा F2 है जब कि दोनों लेंसों को एक दुसरे के पास रखा गया है इसी को हम यदि इनके पावर के बारे में बात करें तो P बराबर P1 धन P2 धन इस प्रकार से सभी लेंसों के लिए होगा और मैं आपके पास में एक और स्थिति आती है जब आपको यहां पर लेंस सूत्र की बात की जाती है और यह होता है 1 by V बटा 1 by U बराबर एक बटा F लेंस सूत्र की स्थापना के लिए आपको अलग से यहाँ पर derivation पूछा जा सकता है और लेंस सूत्र की स्थापना के साथ-साथ यहाँ पर एक और derivation है जिस पर हम लोगों ने अलग से चर्चा की हुई है आगे बढ़ेंगे संयुक्त सूक्षमिदर्शी जो है प्रकाशिक यंत्रों के बारे में बात हो गई है और संयुक्त सूक्षमिदर्शी में हमारे पास में दो स्थितियां है पहली स्थिति यह है कि जब प्रतिविम जो है वह इस पुष्ट दूरी की नियुनतम दूरी पर बन रहा हो मतलब हमको प्रतिविम यही पताप्त हो रहा है और यह रिखा चेत्र उसके बारे में दिखाता है इसके साथ जो है जब सञ्यूक्त सूक्ष्मने दर्सी में ही हमें अनंत पर प्रतिविंद बनता हुआ दिखाई दे तो उसके लिए हमारा रिखा चित्र थोड़ा सा बदल जाता है आप यहीं पर अंतर देखेंगे यहां पर देखेंगे दोनों किर्णे आपस में जाकर वहां पर से आती हुई दिखाई दे रही हैं जबकि यहां पर वहां अन प्रतिविंद दो अलगए दिखाई दे रहे हैं जब वहां नियुनतृम दृस्टर की धूरी पर हो और इसके लिए यह रिखाचेतर लेकिन दूसरा प्रश्ण ने देखे यहां पर क्या बोल रहा है कि प्रतिविंब अनंत पर बन रहा हो तब दूर दसी के लिए किरन आरेक खीचे और यह जो है किरन आरेक जब हमको देखे यहां पर यह दोनों रिखाएं अब दूसरे के समांतर जा रही है मतलब होंगी उनको रिवाइस करने के लिए हमको एक मौका मिल जाता है आगले जो है वीडियो में हम फिर से चर्चा करेंगे तरंग प्रकाशकी की वहां पर भी जो है इसी तरीके से हम एक ही या दो ही वीडियो में जो है पूरा चैप्टर का ख़तम करने का प्रयास करेंगे तो म